Hello friends, welcome to my channel Tabassum at the rate सात सौ छियासी। स्वागत है आप लोगों का मेरे चैनल पे। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी चिकन मटन को टक्कर देने वाली मशरूम मसाला की बेहद ही लाजवाब रेसिपी। आप लोग इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें, ये रेसिपी आप लोगों को बहुत ही पसंद आएगी। तो चलिए रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। Shahimushroommasala बनाने के लिए मैंने मशरूम के एक पैकेट को ले लिया है और उसको अच्छे तरीके से धो लिया है और उसको सुखा लिया है। अब मैं मशरूम को काट लेती हूँ। मैंने मीडियम साइज़ के मशरूम में दो भाग किया है और छोटे में बीच से ही कट लगा लिया है और जो ज़्यादा बड़ा है उसमें तीन भाग करके कुछ इस तरीके से मैंने सारे मशरूम को काट लिया है। ज़्यादा छोटा साइज़ नहीं करेंगे। इसको मैरिनेट करेंगे। डालेंगे एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच काली मिर्च पाउडर, भर के एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, ये तीखा नहीं होता है कलर के लिए, एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच नमक और एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। इन सभी को अच्छे तरीके से हम लोग मिक्स कर लेंगे और इसको ढककर आधे घंटे के लिए मैरिनेशन के लिए छोड़ देंगे। ग्रेवी के लिए मसाला रेडी करेंगे। दो हरी मिर्च, दो मीडियम साइज़ का प्याज, दस से बारह काजू और एक बड़े साइज़ का टमाटर, इन सभी को हम लोग पीस लेते हैं। यहाँ पर मैंने मसाले को पीस लिया है। अब हम लोग गैस को ऑन करके कढ़ाई चढ़ाएंगे। उसमें मैंने एक कप के करीब तेल डाल दिया है। तेल अच्छे से गर्म हो गया है तो उसमें एक चम्मच जीरा, एक चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे। ये अच्छे से चटक जाए तो जो मसाला हम लोगों ने रेडी किया था उसको डालकर अच्छे तरीके से चला लेंगे। अब डालेंगे एक चम्मच तीखी लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच नमक और आधा चम्मच मटन मसाला। अगर आपके पास मटन मसाला नहीं है तो इस जगह पर आप गरम मसाला भी डाल सकते हैं। और इसको अच्छे तरीके से चला चला कर मीडियम फ्लेम पर ढक ढक कर हम लोग दो से तीन मिनट तक भूनेंगे। यहाँ पर मेरा दो से तीन मिनट भूनने के बाद मसाला का कलर एकदम से चेंज हो गया है। तो फ्रेश मलाई मैंने एक बड़ा चम्मच ले लिया है, उसको डालेंगे और इसको डालकर और दो से तीन मिनट तक भून लेंगे मीडियम फ्लेम पर और ये मसाला अच्छे तरीके से भुना जाएगा। यहाँ पर मेरा मसाला अच्छे तरीके से भुना गया है, इसका कलर एकदम से चेंज हो गया है, आप देख सकते हैं। तो जो मैरिनेट किया हुआ मशरूम था, सारे मशरूम को इसमें डाल देंगे और इसको चला लेंगे एक से दो बार। चलाने के बाद थोड़ा सा पानी हम लोग डालेंगे और फिर से इसको अच्छे तरीके से चला लेंगे चारों तरफ से और ढक देंगे। ढक कर मैंने यहाँ पर लो फ्लेम पर चार से पाँच मिनट तक मशरूम को कुक कर लिया है। चार से पाँच मिनट कुक करने के बाद आप इसका कलर देख सकते हैं, ये अच्छे से कुक भी हो गया है। तो इसको अच्छे तरीके से हम लोग चारों तरफ से कढ़ाई के तले में ऐसे कलछी से चला चला कर भून लेंगे और ये हमारा यहाँ पर मसाला और मशरूम दोनों ही अच्छे से भुना गया है। थोड़ा सा धनिया पत्ता मैंने यहाँ पर कट करके रखा था, उसको डालेंगे और आधी कटोरी पानी डालेंगे ग्रेवी के लिए। पानी ज़्यादा ऐड नहीं करना है क्योंकि मशरूम हमारा कुक हो गया है पहले ही और मसाला भी अच्छे से भुना गया था, तो सिर्फ ग्रेवी के लिए हम लोग पानी ऐड करेंगे और इसको अच्छे तरीके से चारों तरफ से चला लेंगे और मीडियम फ्लेम पर अच्छे से उबाल आने देंगे। यहाँ पर उबाल आ गया है तो फ्लेम को ऑफ करके ढक देंगे और रेस्ट के लिए आधे मिनट के लिए छोड़ देंगे। आधा मिनट रेस्ट के बाद ये हमारा सुपर टेस्टी Shahimushroommasala बन के रेडी है। इसको सर्व कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने एक छोटा सा प्लेट में मशरूम को सर्व कर दिया है। एकदम बेहद ही मज़ेदार टेस्ट वाली ये मशरूम मसाला नॉनवेज को टक्कर देती है। तो आप लोग इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपके फैमिली में सभी को बहुत ही पसंद आएंगे। अगर मेरी वीडियो आप लोगों को थोड़ी सी भी अच्छी लगती है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें।